नमस्कार मेरा नाम रंजे कुमार सिंग है मैं दो विश्यों से इसनात कोत्तर हूँ साथ ही मैं वेवसाई के योगिता में डिएट किया हुआ हूँ मेरी पधिस्थापना 36 गढ विकास खंड परताप पूर के अंतर गथ सुण गराम पंचायत के प्रात्मिक साला सालास ताल में है मैं यह जो मेरा विद्याला है यह सुरज पूर जिले से 40 कलो मेटर दूर एवन विकास खंड से 35 क्लो मेंटर दूर आधि बासि बाहले ग्राम में इसतित है मेरे श्रूस में की जो चेतर है 윤कों पालुखा से जोड़ खाने में बच्चों को मुझे बताने में बच्चों को मुझे समझाने में काफी परशानी का सामना करना पड़ता था और मेरे विद्यालाई के बच्चेओं को बार बार बठाने के बाद भी बच्चे का जो आॉट्पुट होता था वह अच्छे धंग से नहीं मील पाता था मेरे द्वारा काफी मेंद किया था लेकिन बच्चों के द्वारा जो मुझे आउपूट में से ही कि रूप कर जे डाय आई के माध्यम से जो प्रसिक्षन में हम लोगों को प्राप्त हुए जो मुझे प्राप्त हुए उसमें जैंने नइन बातों को इस्थानी इस्थारफ कर सुने के और जब हम लोगों ने यह प्रसिशन प्राप्त किया उसके बाद फिर इनका उप्योग जब विद्यालों में किये ते गजब का बदलाओ मुझे देखने को मिला चुकि इस्थानी स्तर पर बहुत सी चीजें इफिलेबिल हैं गरामीड शेतर के बच्चें हैं बहुत से इस्थानी स्तर चीजों को जानते हैं ऐसी इस्थिति में मैं बच्चों को जो हमारी सेक्ष्री गतिविदी है जो हमारी पाठ वस्तू है उसको बच्चों के समक्ष काफी रूची पूर्वक धंग से रख पाने में सफल हो पाया अब मेरा इमानना है कि जब मैं बच्चों के समक्ष इनका उप्योग करके जब अध्यापन कार कराया तो मेरे बच्चे काफी तेजी से इस बात को जो हमारी पिसेवस्तू है उसको जानने सिखने लगे और समझने लगे जेड आई-आई-ई-आई का जो इनोवेटिव पार्ट साला है जो एप है उसको मैं भी आनलाइन कलास में उप्योग करता हूं इसमें जो ग्रिट गेम है साफ सीड़ी है इनका उप्योग करके मेरे बिद्याले के बच्चे अपने ग्यान को बढ़ाने में सफल हो पा रहे ह हैं भुषसे ऐसे बच्चे हैं मेरे बिद्याले के जो एन एक उप्योग करके अपने मुबाइलों में डाउन लोड करके उसका उप्योग करके जो कि बच्चे जब शोयन करके सीखते हैं गतिवीजियों के माध्यम से सीखते हैं तो बहुत अच्छे डंग से बहुत तेजी से सिखते हैं और यह उनके ज्ञान में यह उनके मस्तिस्क में ज्यादा दिनों तक रहता है जो इनुवेटिव पार्ट से जो एप है उसका उप्योग करके बच्चे बहुत सी अपने ज्ञानों को बढ़ाने में सफर हो पा रहे हैं जो हमें जेडाय याई के माध्यम से जो प्रसिक्षण विकास खंड इस्तर पेम संकुल इस्तर पर दिये गए इन पर से यह प्रसिक्षण भी बहुत लाबकर रहे हैं चुकि बहुत संसालन हमारे आसपास उपलब्द हैं लेकिन अग्यानता के कारण हम उनका उप्योग सहाई स्क्षण सामकरी के रूप में नहीं कर पा रहे थे ऐसी इस्तिती में सुने निवेस जीरो खर्च पर जो हम लोगों को नए जो नए नए चीज़ें हैं वह जानने का उसर मिला और जब इसका उप्योग हम अपने विद्यालों में किये मुझे कहते हुए काफी खुसी हो रह है कि जो मैं पहले मेहनत करता था उससे कम मेहनत करकर कि मैं बच्चों को ग्यान को बढ़ाने में सफल हो पा रहा हूं यह सब जो प्रसिख्षण हुए उनके माध्यम से जो नहीं नहीं चीज़ें हैं वह सब जानने को सिखने को हम लोग आउसर मिला उसके माध्यम से मैं ऐस से असानी से समझें और साथ में उसका ब्यवारिक जीवन में अपने उप्योग करें इन सब चीजों को सुने निवेस नवाचार के माध्यम से जेड आई याई याई के जो बिभिन प्रकार के जो प्रसिक्षण हुए जो बिभिन प्रकार से सिखने के आउसर मिले जो एप हु सबहुं करके रुचिकर बना करके बच्चों को सीखने के लिए प्रेडित कर पाने में सफल हो पा रहे हैं मेरा बिद्याले चोकि आदिवासी बहुली बिद्याले है जिला मुख्याले से 40 किमिटर दूर इस्थित है फिर भी जेड आई याई याई के प्रसिक्षण प्रात करने के बाद मैं अपने बिद्याले में काफी अच्छे डंग से जब उसको जिर निवेस नमाचार को है ऐसा करने से मेरे बिद्याले के बच्चे अपने ज्ञान को बढ़ाने में काफी सफल हो पाये हैं मुझे पालकों का भी सहोग मिलता है मेरे पालक भी सुने निवेस नमाचार के माध्यम से जेड आई याई के माध्यम से प्राथ प्रसिक्षणों का उप्योग करके जब म पर सिख्षणों का उपयोग करके हम बच्चों को एक गुडवक्ता युक्त सिख्षा दे पाने में सफल हो पा रहे हैं मैं जो हमारा विद्याला है उस विद्याले को मरोल माडल विकास खान इस्तर पर माडल पर मानता हूं और मैं साथ ही श्री अर्विंद सोसाइटी और HDFC बैंक का मैं धन्यवाद गयापित करता हूं कि हमें एक ऐसा प्लेट फॉर्म मिला धन्यवाद सर्थ